तो लोकसभा चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहे हैं, चुनावी सरगर्मियां भी बढ़ती जा रही हैं। एनडीए अपनी रणनीति के तहत पार्टियों और नेताओं को साथ जोड़ रही है। तमिलनाडु में अब पीएमके भी एनडीए में शामिल हो गई है और झारखंड से भी पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की भाभी और झामुमो की विधायक सीता सोरेन बीजेपी में शामिल हो चुकी हैं। वहीं महाराष्ट्र की बात करें तो यहां भी राज ठाकरे की मनसे भी एनडीए में शामिल हो सकती है, ये अटकलें लगाई जा रही हैं।
लोकसभा चुनाव होने में सिर्फ एक महीना बचा है। सात चरण में होने वाले आम चुनाव के लिए 19 अप्रैल से मतदान शुरू होगा। इसके मद्देनजर राजनीतिक दलों में भी हलचल व तैयारियां रफ्तार पकड़ रही हैं। एनडीए गठबंधन 400 के पार के नारे को साकार करने के लिए लगातार अपना कुनबा बढ़ा रहा है। तमिलनाडु में अब पीएमके भी एनडीए में शामिल हो गई है। पीएमके के अध्यक्ष अंबुमणि रामदौस ने बताया है कि गठबंधन के तहत पार्टी लोकसभा चुनाव में 10 सीटों पर चुनाव लड़ेगी।
Pattali Makkal Katchi has decided to join the NDA in Tamil Nadu, and an agreement was signed by my leader, Dr. Ramdas, and uh, BJP State President, Mr. Annamalai, and we are happy that we have joined the NDA in Tamil Nadu.
दलों के साथ ही नेताओं का भी बीजेपी से जुड़ना जारी है। झारखंड से पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की भाभी और जामा विधानसभा क्षेत्र से पार्टी विधायक सीता सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा से इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हो गईं। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में आस्था जताते हुए उनकी नीतियों की सराहना की है।
झारखंड विकास से कोसों दूर है, तो ऐसे में मुझे मोदी जी का परिवार, महापरिवार में आना पड़ा, क्योंकि हमको झारखंड को बचाना है।
सीता सोरेन ने इस संबंध में एक चिट्ठी लिखी है और इसे पार्टी अध्यक्ष यानी अपने ससुर शिबू सोरेन को भेजी है। सीता ने चिट्ठी में लिखा है कि मेरे और मेरे परिवार के खिलाफ गहरी साजिश रची जा रही है। सीता ने लिखा है कि मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा की केंद्रीय महासचिव और सक्रिय सदस्य वर्तमान में पार्टी की विधायक हूं। अत्यंत दुखी हृदय के साथ अपना इस्तीफा प्रस्तुत कर रही हूं। मेरे स्वर्गीय पति दुर्गा सोरेन, जो कि झारखंड आंदोलन के अग्रणी योद्धा और महान क्रांतिकारी थे, उनके निधन के बाद से ही मैं और मेरा परिवार लगातार उपेक्षा का शिकार रहे हैं। पार्टी और परिवार के सदस्यों द्वारा हमें अलग थलग किया गया, जो मेरे लिए अत्यंत पीड़ादायक रहा है। मैंने उम्मीद की थी कि समय के साथ स्थितियां सुधरेंगी, लेकिन दुर्भाग्यवश ऐसा नहीं हुआ। झारखंड मुक्ति मोर्चा का मेरे स्वर्गीय पति ने अपने त्याग और समर्पण, नेतृत्व क्षमता के बल पर एक महान पार्टी बनाया। आज वह पार्टी नहीं रही। मुझे यह देखकर गहरा दुख होता है कि पार्टी अब उन लोगों के हाथों में चली गई है जिनके दृष्टिकोण और उद्देश्य हमारे मूल्यों और आदर्शों से मेल नहीं खाते।
दरअसल हेमंत सोरेन के सीएम पद से इस्तीफे और झारखंड में चंपई सोरेन के नेतृत्व में गठन हुई नई सरकार के बाद से ही सीता सोरेन नाराज बताई जा रही थीं। सीता सोरेन जामा क्षेत्र से विधायक हैं। चंपई सोरेन ने बीते दो फरवरी को मुख्यमंत्री के पद की शपथ ली थी। इस दौरान ये चर्चा थी कि सीता सोरेन को मंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हालांकि जेएमएम इसे ज्यादा अहमियत नहीं दे रही।
जिन्होंने झारखंड में न जाने कितने संघर्ष किया और उनके संघर्ष का बहुत योग, उनका बहुत योगदान है इस पार्टी में, उन्हें इस तरह का निर्णय नहीं लेना चाहिए था।
प्रधानमंत्री के विकास के नारे के साथ जोड़ने के लिए भी नेता भाजपा का रुख कर रहे हैं। पूर्व राजनयिक तरनजीत सिंह संधू भाजपा में शामिल हो गए हैं। वहीं बीजेपी का गठबंधन भी मजबूत हो रहा है। महाराष्ट्र की पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख राज ठाकरे ने मंगलवार को केंद्रीय गृह मंत्री amit shah से दिल्ली में मुलाकात की, जिसके बाद मनसे की एनडीए में शामिल होने की अटकलें भी लगाई जा रही हैं। इस बीच लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष पशुपति पारस ने केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया है। बिहार में एनडीए में सीटों के बंटवारे में उनकी पार्टी को कोई सीट नहीं मिली थी। वे हाजीपुर सीट से लड़ना चाहते थे। इसे लेकर बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने कहा कि भाजपा ने हमेशा उनका सम्मान किया और उन्हें अपने भतीजे को आशीर्वाद देना चाहिए।
हमारी पार्टी के साथ और व्यक्तिगत रूप से हमारे साथ नाइंसाफी हुई, इसलिए मैं भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री से मैं त्याग पत्र देता हूं।
भारतीय जनता पार्टी पुराने लोगों का सम्मान करती है, नए लोगों का भी स्वागत करती है, नए लोगों को भी अवसर देती है। अब अवसर बदलता है, मिलता है, सम्मान सबका होगा, इसमें कहीं प्रॉब्लम नहीं है।
इधर दिल्ली में बीजेपी की बैठकों का दौर जारी है। पार्टी की कोर कमेटियों की बैठक में टिकटों पर मंथन हो रहा है। कुल मिलाकर बीजेपी और उसके गठबंधन में सरगर्मियां तेज हो गई हैं। शैलेंद्र मिश्रा, पटना ब्यूरो के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, DD News.
तो एनडीए अपने आप को लगातार।